Hello friends, welcome back to my channel. और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सुबह के नाश्ते और लंच बॉक्स के लिए एक ऐसी रेसिपी जिसे बनाने के लिए आपको किचन में घंटों खड़े रहकर मेहनत नहीं करनी पड़ेगी और बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगी। तो सीधा मिक्सी जार में हम डालेंगे एक कटोरी सूजी और उसी के हिसाब से एक चौथाई कटोरी गेहूं का आटा इसमें डाल देंगे। साथ में डालेंगे एक प्याज, इसको मैं मोटा-मोटा ही काट कर डाल रही हूँ। और लेंगे आधा इंच से थोड़ा कम अदरक। आप चाहे तो इसमें दो से तीन हरी मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। और आधा कटोरी डालेंगे नॉर्मल दही। दही अगर थोड़ा खट्टा भी होगा तो चलेगा। और जिस कटोरी से हमने सूजी नाप कर डाली है बस उसी से एक कटोरी पानी डाल लेंगे। अब इसको हम यहाँ पर ढक्कन लगाकर ग्राइंडर में पीस लेंगे। हमें इसका एकदम बारीक पेस्ट बनाकर तैयार करना है। इस तैयार बैटर को हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और आप यहाँ पर बैटर की कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे एक चौथाई टीस्पून कुटी हुई काली मिर्च और साथ ही डाल देंगे एक चौथाई टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और स्वादानुसार या आधा टीस्पून नमक डालेंगे और साथ ही डाल देंगे एक चौथाई टीस्पून इनो पाउडर या मीठा सोडा। इससे हमारा नाश्ता हल्का फुल्का और फ्लफी बनेगा। थोड़ी सी डालेंगे धनिया पत्ती और इसे एक अच्छा सा मिक्स दे देंगे। बहुत कम मसालों के साथ बहुत ही टेस्टी और हेल्दी नाश्ता बनकर तैयार हो रहा है। और सबसे बड़ी बात, बस आधा से एक टीस्पून तेल में नाश्ते का एक पीस बनकर तैयार हो जाएगा। अब बैटर की कंसिस्टेंसी देख लीजिए, हमने इसमें बाद में पानी वगैरह बिल्कुल भी ऐड नहीं किया है और इसको हमें रेस्ट पर भी रखने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। तो सीधा चलेंगे गैस की तरफ। इस पर रखेंगे एक तड़का पैन या कोई छोटी साइज़ का पैन। एक चम्मच तेल इसमें डाल देंगे और एक से डेढ़ लेडल भर के बैटर इसमें फैला लेंगे। गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम पर रखेंगे और देखिए डालते ही ये एक मिनट में ऊपर से सूखा सूखा हो जाता है। तो इस साइड पर थोड़ा तेल लगाकर साइड पलट लेंगे। बिल्कुल भी गीला नहीं रहता है ये और ना ही इसको बनाने में ज़्यादा टाइम लगता है। उलट पलट कर दोनों साइड से इसे सेक लेंगे। कम टाइम में इस तरह से हम बहुत सारा नाश्ता बनाकर तैयार कर सकते हैं। मैं आपको एक और पीस थोड़ा अलग तरीके से बनाकर दिखाती हूँ। पैन में आधा चम्मच तेल डालेंगे और एक से डेढ़ लेडल भर के इसमें बैटर डाल देंगे। फिर इसे आधा मिनट के लिए प्लेट से कवर कर देंगे। गैस की फ्लेम को लो पर रखेंगे।
और आधा मिनट के बाद प्लेट को हटा देंगे। देखिए, इसमें उसी तरह के होल्स बन गए हैं जो बिना ढके एक मिनट में बन रहे थे। तो दोनों ही तरीके से आप इस नाश्ते को बनाकर तैयार कर सकते हैं। उलट पलट कर नाश्ते को दोनों साइड से अच्छे से सेक लेंगे और इसी तरह से बाकी का बचा हुआ नाश्ता भी तैयार कर लेंगे। देखिए कितना टेम्पटिंग लग रहा है ये नाश्ता, तो आप इसे ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिए। कम समय और कम सामान में बनने वाला ये टेस्टी और हेल्दी नाश्ता है। तो अगर आपको रेसिपी थोड़ी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी डिफरेंट रेसिपीज़ के लिए। Thank you so much for watching this recipe.